अगर आप Redmi Note 4 से full short, half short और कोई भी शॉर्ट रिमूव करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना। सबसे पहले मैं मोबाइल को चेक करके आपको दिखाता हूँ। और ये बी बैट में रखने से जीरो जीरो टी आ रहा है, बीप आ रहा है मतलब। तो देख सकते हैं नेगेटिव पॉजिटिव में भी बीप आ रहा है। तो आइए इस मोबाइल को हम लोग सही कर लेते हैं और डीसी पावर सप्लाई में मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ। पॉजिटिव को मैं डायरेक्ट बी बैट में कनेक्ट कर देता हूँ, बैटरी पॉजिटिव में, और ग्राउंड को यहाँ कनेक्ट करता हूँ। और डीसी पावर सप्लाई में आप देख लीजिए बीप का आवाज आ रहा है और जीरो जीरो बन गया, वोल्टेज भी एम्पियर भी, तो इसका मतलब ये full short है। ओके, तो आइए इस शॉर्ट को बहुत ही आसानी से रिमूव कर लेते हैं। ओके, तो फटाफट से डीसी पावर सप्लाई से हम लोग डिस्कनेक्ट कर लेते हैं और एक बार बैटरी रीडिंग भी आपको दिखाते हैं, कोई बात नहीं। आइए देख लेते हैं बैटरी में भी रीडिंग कितना है, देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने मल्टीमीटर में 20 वोल्ट में से, अ, सेट करके यहाँ पे 4.1 यानी कि सफिशिएंट वोल्ट्स है मोबाइल ऑन होने के लिए। ओके, 4.1, तो मेरे ख्याल से ऑन हो जाना चाहिए इस, आ, बैटरी से, लेकिन मोबाइल ऑन नहीं होता है। मैंने चेक कर लिया, फिर भी आपको दिखा रहा हूँ तब कि क्योंकि आपका डाउट क्लियर करना है मुझे। तो आपको मोबाइल का जो बोर्ड है, मदरबोर्ड, उसको निकाल लेना है पूरा। ओके, तो अभी बोर्ड को हम लोग निकाल लेंगे और आपको बताते हैं वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है, तो आप हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके इस तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ताकि आगे आपको सबसे पहले मेरा नोटिफिकेशन मिलता रहे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करता हूँ। यहाँ लाइट आईसी और चार्जिंग आईसी के अगल-बगल में कैपेसिटर तो शॉर्ट नहीं दिख रहा है, तो अभी हम लोग जाएंगे सीधा पावर आईसी के अगल-बगल, क्योंकि ये बी बैट लाइन पे शॉर्ट हुआ है, ठीक है, और full short है। तो यहाँ से शेल्ड को हम लोग रिमूव कर लेंगे ताकि हम लोगों को आ, आसानी से पता चले कि कौन सा कंपोनेंट शॉर्ट हुआ है। तो शेल को निकाल लेते हैं। आइए, और इसको रिमूव करने के लिए मेरे पास मेरा देसी जुगाड़ है, मैंने एक शॉर्ट किलर खुद बनाया था, आप देख पाएंगे इस वीडियो में, और उसी शॉर्ट किलर से मैं इस शॉर्ट को रिमूव करूंगा। ओके, तो ये शेल काटते समय आपको ध्यान रख के धीरे धीरे काटना है। मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए जल्दी जल्दी काट रहा हूँ, नहीं तो मोबाइल में आपका नुकसान हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे कैपेसिटर को हम लोग चेक कर लेते हैं, उस कैमरा रिमूव कर देते हैं। तो ये सारा कैपेसिटर शॉर्ट बता रहा है, दोनों साइड बीप आ रहा है कि जो कि नहीं आना चाहिए था। कोई बात नहीं, तो बहुत ही आसानी से हम लोग इस वीडियो को देख के इस शॉर्ट को रिमूव कर पाएंगे। तो उसके लिए ये येलो पेस्ट पावर आईसी के अगल बगल जितना भी कंपोनेंट शॉर्ट है उसके ऊपर अप्लाई कर देंगे, और बैटरी कनेक्टर के आ, पास ही आपको कैपेसिटर मिलेगा, उसमें भी हम लोग अप्लाई कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद डायरेक्ट ये शॉर्ट किलर मैंने बनाया था एक कोई टेबलेट की बैटरी से। ओके, तो अभी ग्राउंड को डायरेक्ट ग्राउंड में जोड़ देंगे और पॉजिटिव को ट्वीजर से हम लोग डायरेक्ट बैटरी कनेक्टर पॉजिटिव में देख सकते हैं। बैटरी कनेक्टर पॉजिटिव के अगल बगल ही धुआं उठ रहा है, मतलब कि वही कंपोनेंट शॉर्ट है, ये देख लीजिए। तो हम लोग इस कैपेसिटर को अभी रिमूव कर देंगे। ओके, हाँ, अभी धुआं उठना बंद हो गया, कोई बात नहीं। ये कैपेसिटर से धुआं उठ रहा था तो हम लोग इसको ही रिमूव कर देते हैं। और उसके बाद मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं इसका शॉर्ट गायब हुआ या अभी भी शॉर्ट है, आइए चेक कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं रीडिंग बिल्कुल नॉर्मल आ गया। ये तो ग्राउंड है और ये पॉजिटिव लाइन है, ये देख सकते हैं बिल्कुल नॉर्मल रीडिंग आ गया। तो अभी हम लोग थोड़ा सा साफ करके मदरबोर्ड को फिट करके मोबाइल को ऑन करेंगे, देखेंगे। उसके बाद आइए देख लेते हैं। तो मदरबोर्ड को मैं फिट कर लेता हूँ।
अरे एलसीडी कनेक्टर के अंदर कुछ गया होगा, एलसीडी पूरा घुसता नहीं है तो उसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। ओके, इसीलिए दोस्तों मोबाइल के काम पे आपको बहुत होशियारी से काम करना है। देख सकते हैं ये पूरा घुसता नहीं है, क्या गया अंदर कुछ है शायद, मैं साफ कर देता हूँ। हाँ, मैंने इसको निकाल दिया, एक छोटा कुछ गया था इसके अंदर। और अभी मोबाइल को ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं एमआई का लोगो भी आ गया। और अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला कैसे मोबाइल का half short full short remove करते हैं हम लोग, तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। और मेरे, अरे यार बैटरी डिस्कनेक्ट हो गया, कोई बात नहीं, दोबारा लगा लगा लेते हैं। और मेरे नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन भी प्रेस करके रखना ताकि आपको आगे जल्दी ही, अरे फिर से खुल गया यार, बैटरी की कंडीशन उतना अच्छा नहीं है, कोई बात नहीं। तो इस तरह से हम लोग कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल का short, full short, half short को रिमूव कर सकते हैं। देख सकते हैं ये टनाटन अभी काम कर रहा है रेड, REDMI note 4। तो वीडियो को अंत तक आपने देखा उसके लिए आपको बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for watching.